हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, class-11 physics में आज का जो टॉपिक है वो है रुद्धोष्म प्रक्रम। रुद्धोष्म प्रक्रम क्या है, रुद्धोष्म प्रक्रम की गणितीय व्याख्या, ऐसा क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है मेरे भाई, तो प्लीज आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लो। तो चलते हैं, सबसे पहले देखते हैं परिभाषा। और हाँ दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखना, तभी आपको विधिवत समझ में आएगा। और अच्छा लगे तो लाइक कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। परिभाषा दोस्तों, जब किसी निकाय में इस प्रकार भौतिक परिवर्तन किया जाता है कि निकाय से ऊष्मा ना तो बाहर जा सके और ना ही अंदर निकाय में प्रवेश कर सके, तो इस प्रकार के प्रक्रम को दोस्तों रुद्धोष्म प्रक्रम कहते हैं। मतलब रुद्धोष्म प्रक्रम में निकाय से ना तो ऊष्मा बाहर जाती है और ना तो दोस्तों बाहर से निकाय में प्रवेश करती है, है ना दोस्तों। ऐसा प्रक्रम जिसमें ऊष्मा ना तो निकाय से बाहर जाती है और ना तो निकाय के अंदर प्रवेश करती है, तो दोस्तों यह जो प्रक्रम है वो क्या कहलाती है दोस्तों? रुद्धोष्म प्रक्रम। समझ रहे हैं? मतलब एक ऐसा प्रक्रम जिसमें दोस्तों ऊष्मा का कोई आदान प्रदान विनिमय नहीं होता, उसे कहते हैं दोस्तों हम रुद्धोष्म प्रक्रम। इसके एग्जाम्पल लिखना चाहते हैं तो दो एग्जाम्पल लिख लें, छोटे छोटे एग्जाम्पल। इस साइकिल के टायर का फटना रुद्धोष्म परिवर्तन का उदाहरण है। लिख लें मेरे भाइयों, साइकिल के टायर का फटना रुद्धोष्म परिवर्तन का उदाहरण है। वायु में ध्वनि का गमन रुद्धोष्म परिवर्तन का उदाहरण है। तो दो हो गए ना, कौन कौन सा? साइकिल के टायर का फटना रुद्धोष्म का उदाहरण है। इसी प्रकार दोस्तों वायु में ध्वनि का गमन होना, यह भी रुद्धोष्म प्रक्रम या परिवर्तन का उदाहरण है। इसके कुछ शर्तें होती हैं दोस्तों। पहला शर्त यह है कि वातावरण से ऊष्मा का विनिमय में नहीं होना चाहिए। मतलब पदार्थ हो, निकाय हो, तो उसमें से ऊष्मा अंदर बाहर ना जा सके। दूसरा कंडीशन ये कि इस प्रक्रम को शीघ्रता से होना चाहिए ताकि ऊष्मा विनिमय के लिए समय ना मिल सके। समझ रहे हैं, शीघ्रता से होना चाहिए, है ना, तेजी से। तो ये शर्तें हो गई। तो दोस्तों शर्तें और जो उदाहरण है तो बनने ही चाहिए। और लेकिन दोस्तों जो गणितीय व्याख्या है ये तो बिल्कुल बनना ही बनना चाहिए। जो अपन गणितीय व्याख्या करने वाले हैं इसको आपको विधिवत ही तैयारी करना है, वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे भाइयों, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो माना किसी आदर्श गैस के एक मोल का प्रारंभिक दाब P1, आयतन V1 तथा ताप T1 है। माना किसी आदर्श गैस के एक मोल का प्रारंभिक दाब P1 है, आयतन V1 है तथा ताप T1 है। गैस के रुद्धोष्म प्रसार होता है, गैस में रुद्धोष्म प्रसार होता है जिससे उसका दाब P2 और आयतन V2 तथा ताप कितना हो जाता है मेरे भाई, T2 हो जाता है।
ठीक, ताप कितना हो जाता है? टी टू हो जाता है। तब यदि हम कहें कि आयतन V1 से V2 तक रुद्धोष्म में गैस का कितना प्रसार होगा और कितना कार्य किया जाएगा, तो आगे आपको लिखना है मेरे भाइयों कि अतः, अतः आयतन कहां से दोस्तों, आयतन V1 से कहां तक, आयतन V2 तक कौन सा प्रसार हो रहा मेरे भाई? रुद्धोष्म प्रसार। कौन सा प्रसार? रुद्धोष्म प्रसार में गैस द्वारा किया गया कार्य, गैस द्वारा किया गया कार्य, ठीक है। अब दोस्तों किया गया कार्य कितना होगा, तो आपको एक फार्मूला पता होगा कि W बराबर कहां से V1 से कहां तक, V2 तक, P dV। ये आपका फार्मूला है। ये एक मैंने छोटा सा व्यंजक कराया था कि किसी गैस द्वारा किए गए कार्य में कितना फार्मूला निकलता है, तो अपन का ही आया था। इसको समीकरण एक दे दें और दोस्तों इसको लिख लें, याद कर लें। रुद्धोष्म प्रसार के लिए, रुद्धोष्म प्रसार के लिए जो दोस्तों आपका पीवी होता है ना, पीवी गामा होता है दोस्तों पावर में के एक नियतांक के रूप में रहता है, ठीक है, एक नियतांक के रूप में रहता है। अब यदि इससे मैं निकालना चाहूं P की वैल्यू तो हो जाएगा K अपान V की पावर गामा, गामा है दोस्तों, ठीक है ना, गामा है, याद रखिएगा गामा। इसकी वैल्यू समीकरण एक में रखने पर तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, W बराबर V1 से V2 के अपान V गामा, और दोस्तों कितना हो जाएगा D V, D V sorry. अब इसके आगे समाकलन करना है तो थोड़ा देखते हैं अपन, आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहां पर जो कांस्टेंट है उसे बाहर ले लेंगे, तो W बराबर, थोड़ा सा इधर मैं लिख रहा हूं, ठीक है, K बाहर आ जाएगा, और दोस्तों V1 से V2 one अपान V, और इसमें दोस्तों घात में गामा है, dV हो गया। क्लियर। अब आगे देखना है आपको, ये K है दोस्तों, We one से we to, we की पावर ऊपर दोस्तों जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ये गामा है याद रखिएगा, डी वी। अब दोस्तों यदि आपके पास इसके पावर में हो तो इसका समाकलन होता है भी की पावर, ये दोस्तों इसके बाद यहां होता है प्लस वन, और जो भी घात में है उसको नीचे प्लस वन कर दें, we one से we to हो गया, समाकलन हो गया। यहां पर एक फार्मूला लिख देता हूं, x के पावर n का समाकलन होता है x के power n plus one upon n plus one. उसी फॉर्मेट पे यहां पे समाकलन का मैंने फार्मूला लगाया है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों करेंगे क्या, कैलकुलेट करेंगे थोड़ा सा, ये W इक्वल है तो K रहने दें, यदि इसको मैं इसको बाहर ले लूं वन माइनस गामा तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए इसको बाहर ले लेता है, ये प्लस है तो वन और माइनस गामा, क्योंकि यहां भी तो है नहीं तो भी तो रखेंगे नहीं। और दोस्तों यहां पर भी माइनस यदि कॉमन ले लिया जाए तो बचेगा वन, यहां पे दोस्तों थोड़ा सा गामा माइनस वन होगा, है ना, गामा माइनस वन। देखिए तो थोड़ा सा माइनस कॉमन लेंगे तो गामा माइनस वन होगा, इतना तो क्लियर है ना। कैलकुलेशन गलत नहीं होनी चाहिए भाई, नहीं तो पूरा का पूरा मेहनत बेकार हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इसको यदि हम करें कि W बराबर K अपान वन माइनस गामा, तो ये जो माइनस है वो नीचे चला जाएगा, तो वन अपान V की पावर गामा माइनस वन और दोस्तों we one से we to हो गया। संयम बस नहीं खोना, भले लंबा है दोस्तों लेकिन इजी है यार। देखो अब आप W लगाओ, K अपान वन माइनस गामा लगाओ, अपर लिमिट लगाओ, one upon V two gamma minus one minus one upon V one gamma minus one हो गया। अब दोस्तों एक फार्मूला आपने पढ़ा ही है स्टार्ट में कि क्या होता है, K बराबर कितना होता है, आप लोगों ने पढ़ा ना K बराबर कि पी वी गामा, इसका आपने वैल्यू देखा दोस्तों कितना K। यदि मैं यहां पे कह दूं कि P one V one, P one V one बराबर P two V two gamma, इसकी वैल्यू K है, तो हो सकता है ना, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है मेरे भाइयों, कोई दिक्कत नहीं है, हो सकता है। तो चलिए हो सकता है तो फिर आगे करते हैं अपन। W बराबर कितना हो जाएगा, ये K का अंदर मल्टीप्लाई कर दें, के का अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो V two gamma minus one minus K का मल्टीप्लाई तो V one gamma minus one. अब दोस्तों के की वैल्यू यहाँ से उठाएँगे, जहाँ पर वन है तो वन लेंगे और जहाँ पे टू है तो टू रखेंगे। जैसे यहाँ पे दोस्तों टू है तो टू का रखेंगे, मतलब P two V two gamma, यहाँ से ले रहे हैं ना, यहाँ से बटे दोस्तों V two gamma minus one हो गया, माइनस के की वैल्यू, अब यहाँ पर P one V one gamma लेंगे, ठीक है, फिर V one gamma minus one. ये दोस्तों आपका आ गया डब्ल्यू बराबर, ठीक है। अब इसमें जो भी डिवाइड हो तो उसे डिवाइड कर दीजिए, जो भी बचे। तो देखिए दोस्तों गामा से गामा कटेगा और बचेगा one upon one minus gamma हो जाएगा। यहाँ पर केवल बचेगा दोस्तों P2 और V2 पावर वन बचेगा तो ऊपर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। यहाँ पर बचेगा P1 और V1, ठीक है, इतना तो समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे दोस्तों लगाएँगे आदर्श गैस समीकरण से कि चूँकि P1 V1 बराबर होगा दोस्तों आर टी वन और P2 V2 बराबर हो जाएगा R T two. P one V one बराबर आर टी वन और P2 V2 बराबर आर टी टू। क्लियर? तो दोस्तों कितना आएगा, W बराबर हो जाएगा one upon one minus gamma हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दोस्तों आर, जैसे टू के लिए टू लगाएँगे तो आर टी टू हो जाएगा और आर टी वन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से यदि कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले लीजिए। डब्ल्यू इक्वल दोस्तों आर बाहर आ रहा है वन माइनस गामा और दोस्तों T two minus T one आ गया। और यही दोस्तों अंतिम में आपका किया गया कार का फार्मूला प्राप्त हो चुका है, ठीक है ना। तो दोस्तों ये आपका लास्ट है, है ना फार्मूला। अब इसको इस स्टार्टिंग से आपको क्या करना है, पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट लेना है, तभी तो आप कर पाओगे। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ये आपका रहा पहले परिभाषा, फिर यहाँ से दोस्तों गणितीय व्याख्या, फिर ये आपका पूरा का पूरा स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। फिर दोस्तों आगे बढ़ा देता हूं मैं, ये राफ कार था यहाँ पे, फिर ये पेज आगे बढ़ाए, आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है पूरा विधिवत, ठीक है। इतना ले लिए होंगे दोस्तों आशा करता हूं। अब आगे बढ़ा दूं इसको तो आपका ये कंप्लीट कहलाएगा, ठीक है। ये भी ठीक है, तो चलते हैं दोस्तों फिर, और पूरा लगभग मैंने ये जो समतापी प्रक्रम है पूरी कोशिश, सॉरी रुद्धोष्म प्रक्रम है पूरी कोशिश की है समझाने की, और इसके पहले समतापी प्रक्रम भी मैं आपको समझाया हूं, आप लोग प्लेलिस्ट में देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, और समतापी प्रक्रम रुद्धोष्म रुद्धोष्म प्रक्रम में अंतर भी काफी महत्वपूर्ण है, उसे भी देख लेना। तो चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।